अस्सलाम वालेकुम friends, my name is bilal Sinan, welcome to my YouTube channel bilal programmer. Friends, software engineering के सिलेबस सब्जेक्ट में आज हम लोग पढ़ेंगे attributes of software engineering कि एक good software के एट्रीब्यूट्स क्या-क्या होने चाहिए, क्या-क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं software engineering में और software के क्या-क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं। तो हमारे पास एट्रीब्यूट्स में सबसे पहले आता है reliable, quality, performance, GUI, cost effective. अब रिलायबल क्या मुराद, क्या मुराद कि रिलायबल से क्या मतलब कि हमारे पास software है वो रिलायबल होना चाहिए, कि काबिल इस्तेमाल होना चाहिए, कब तक इस्तेमाल के काबिल है, कब तक हम लोग उसको यूज़ कर सकते हैं, एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए। ये जो हम लोग चीज़ें हैं वो रिलायबल होती है कि हम लोग इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, इजी यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई डिफ़िकल्ट टास्क वगैरह ना हो, जो है वो इजी यूज़ हम लोग कर सकते हैं। अब क्वालिटी, अब क्वालिटी से क्या मुराद कि software में क्वालिटी क्या हो सकती है। अब जिस तरह आप लोग कोई चीज़ परचेज़ करते हैं मार्केट से, मोबाइल परचेज़ करते हैं या अपने कुछ क्लॉथ परचेज़ करते हैं, कुछ शूज़ परचेज़ करते हैं, कुछ कीबोर्ड्स, कंप्यूटर, कुछ चीज़ें परचेज़ करते हैं, उसमें आप लोग क्वालिटी चेक करते हैं कि क्वालिटी इसके अंदर क्वालिटी कौन सी है, कितनी अच्छी क्वालिटी है, कितनी अच्छी क्वालिटी का आपके आप जो है वो, अ, शूज़ ख़रीद रहे हैं, अ, माउस, कंप्यूटर, मोबाइल वगैरह चीज़, चीज़ें जो है ख़रीद रहे हैं, कितनी अच्छी हैं और कितनी अच्छी नहीं है। इसी तरह से software के अंदर भी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं कि software कितनी अच्छी, अच्छी क्वालिटी का, कितने अच्छे फीचर्स हैं software के अंदर, कितनी अच्छी चीज़ें हैं software के अंदर के हमारे पास जो इसका software के अंदर जो क्वालिटीज़ यूज़ की जाती हैं, जितना अच्छा, उम, क्वालिटीज़ होंगी एक software के अंदर वो उसके ऊपर उसकी कॉस्ट भी उतनी ज़्यादा होगी। जितनी अच्छी क्वालिटी होगी एक software की उतनी ज़्यादा उसकी कॉस्ट होगी। आगे आता है परफॉर्मेंस, कि एक जो attributes है software का, गुड एट्रीब्यूट्स में परफॉर्मेंस, कि उसकी कारकर्दगी, कि कंप्यूटर हम लोगों ने software बना लिया, बना लिया, अगर उसकी परफॉर्मेंस अच्छी ना हुई तो वो किसी काम का नहीं होगा। तो उसकी परफॉर्मेंस जो है ये भी बहुत अच्छी होनी चाहिए एक software की, जो भी हम लोग अपना software प्रोजेक्ट बनाते हैं उसकी परफॉर्मेंस। अब जीयूआई, अब जीयूआई से स्टैंड फॉर क्या है, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, यानी कि जो software के अंदर जो ग्राफिक्स यूज़ किए, किए गए हैं वो भी वेल होने चाहिए, बहुत अच्छे होने चाहिए। ये ना हो कि कुछ कलर की मैचिंग ही ना हो, कुछ ऐसे कलर भी होते हैं, अ, जो बिल्कुल भी डिफरेंट हों, एक दूसरे से मैचिंग में ना, मैचिंग ना कर रहे हों, जो विजिबल भी ना हो, अ, और जो बिल्कुल भी अच्छे ना लगें, कुछ फीचर्स वगैरह, कुछ पिक्चर्स, कुछ जो भी चीज़ें कंप्यूटर के ऊपर ग्राफिक्स जो दिखाई दे रहे होते हैं वो सारे क्या होते हैं, ग्राफिकल्स होते हैं। जिस तरह आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्राफिक्स जो हैं इसके जो आइकॉन्स वगैरह सारे बने हुए हैं, ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस आपको दिखाई दे रहा होगा। ये सारे क्या हैं, ग्राफिक्स होते हैं। अब जिस तरह एम एस वर्ड है, इसके जो ग्राफिक्स हैं आपको दिखाई दे रहे हैं, जो छोटे छोटे स्टेप्स हैं, ये चीज़ें सारी हम लोग यूज़ कर रहे हैं, देख रहे हैं, ये सारे क्या हैं, ग्राफिक्स। यानी कि एक software के ग्राफिक्स जो है वो भी अच्छे होने चाहिए। जिस तरह आप लोग पबजी गेम अगर खेलते हैं तो आपको देख, देख, देखते होंगे कि पबजी गेम के अंदर कितने अच्छे अच्छे ग्राफिक्स हैं। तो इसी तरह से जिस तरह पबजी गेम के अलावा भी हमारे पास कुछ हम लोग गेम्स खेलते हैं, उसके अंदर भी आप लोग देख रहे होते हैं कि ग्राफिक्स जो होता है कितने ब्यूटीफुल ग्राफिक्स होते हैं। ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये attribute software engineering में होती हैं। और उसके बाद है कॉस्ट इफेक्टिव, यानी कि कॉस्ट इफेक्टिव भी जो है वो एट्रीब्यूट्स में, attribute में आता है software engineering के। यानी कि जितनी चीज़ें अच्छी होंगी, जितने अच्छे फीचर्स होंगे, उसकी कॉस्ट भी जो है उतनी ज़्यादा उसकी होगी कि यानी कि हर को हर फीचर के ऊपर कुछ पे, पेमेंट्स होती हैं, फाइव थाउजेंड, टेन थाउजेंड, कुछ एक्सपेंसिव फीचर्स भी होते हैं, कुछ लो फीचर भी होते हैं। जितने आप फीचर रखवाना चाहें, जिस तरह का आप software बनवाना चाहें, जो चीज़ें बनवाते हैं उसके ऊपर जो है कॉस्ट भी उसकी इफेक्ट होती है। जितना अच्छा उसकी क्वालिटी होगी, जितनी देर तक लाइफ टाइम के लिए यूज़ होगा, ये सारी चीज़ें मद्देनज़र रखते हुए इसकी कॉस्ट के ऊपर भी इसका असर पड़ता है। तो ये थे आज के एट्रीब्यूट्स। बहुत ही सिंपल आसान से एट्रीब्यूट्स हैं, आप कुछ भी कह सकते हैं। जो आपको आप कोई software यूज़ कर रहे हैं, जिस जिस तरह का आपको बेनिफिट मिल रहा है software के अंदर से, वो उसके क्या होंगे, एट्रीब्यूट्स होंगे। जो चीज़ आपको बेनिफिट मिल रहा है वो चीज़ क्या है, उसकी एट्रीब्यूट्स होंगे। तो अगर आप नए हैं मेरे यूट्यूब चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। लेक्चर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, अगर क्वेश्चन हो अपना ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।